Welcome back to my YouTube channel paper hacker. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर आपका 22, ठीक है, क्वेश्चन नंबर आपका 22। अब तक हमने एक से लेकर 21 तक, ठीक है, सभी को एक एक करके हमने डिस्कस कर लिया। आज हम जानेंगे क्वेश्चन नंबर 22 के बारे में, ठीक है, जो कि कह रहा है आरएनए की संरचना की विवेचना कीजिए, ठीक है। क्या बताना है आपको? आरएनए का संरचना की विवेचना करनी है, ठीक है। आरएनए की संरचना के बारे में आपको पूरा लिखना है, ठीक है। Explain the structure of RNA. तो सबसे पहले अगर हम बात करें, आपने आरएनए और डीएनए को, ठीक है, पहले पढ़ रखा होगा, ठीक है। Ribo ribo nucleic acid, ribo nucleic acid, ठीक है, डीएनए और आरएनए, ठीक है। तो डीएनए और आरएनए दोनों सेम है, ठीक है, किसी भी कोशिका के, ठीक है, सजीव कोशिका के ये जो आपका आरएनए होता है ये सामान्यतः आपका साइटोप्लाज्म में पाया जाता है, ठीक है, किसमें? साइटोप्लाज्म। जबकि डीएनए की अगर हम बात करें, किसकी? डीएनए की, तो ये किसमें पाया जाता है? ये न्यूक्लियस में पाया जाता है, ठीक है, किसमें पाया जाता है? न्यूक्लियस में पाया जाता है, ठीक है। आरएनए का काम यही होता है कि मतलब कोशिका में, किसी भी सजीव कोशिका में कितने जीन हैं, कितने जीन एक्टिव हैं, ठीक है, कितने जीन आपके कार्य कर रहे हैं, ठीक है, कितने जीन आपके सक्रिय हैं या एक्टिव हैं, तो इसकी पता लगाता है आपका आरएनए, ठीक है, राइबोसोम न्यूक्लिक एसिड, ठीक है, राइबोन्यूक्लिक एसिड, राइबोज, ठीक है। अब इसका फॉर्मेशन अगर हम आरएनए की बात करें तो इसमें आपका पेंटोज शुगर होता है, प्लस आपका क्या होता है इसमें आपका नाइट्रोजनस बेस होता है, ठीक है, प्लस आपका क्या होता है फास्फेट ग्रुप होता है, ठीक है, क्या होता है? फास्फेट ग्रुप होता है, ठीक है। तो ये भी इन सभी से मिलकर बना होता है, ठीक है। तो चलिए बात करते हैं स्ट्रक्चर की, आरएनए की संरचना, ठीक है, स्ट्रक्चर ऑफ आरएनए, ठीक है। RNA ribo ribose nucleic acid, ठीक है, राइबोज न्यूक्लिक एसिड और आरएनए की संरचना अधिक स्पष्ट होती है, ठीक है, डीएनए की तुलना में इसकी संरचना जो है अधिक स्पष्ट है, सुगम है, ठीक है। आरएनए में न्यूक्लियोटाइड, ठीक है, क्या न्यूक्लियोटाइड का एक स्तंभ होता है, केवल न्यूक्लियोटाइड का क्या होगा, एक स्तंभ होगा। हमने देखा था डीएनए में कितने स्तंभ होते थे आपके, दो, कुछ इस तरह से, ठीक है। यहाँ क्या होगा, केवल आपका एक ही स्तंभ होगा, ठीक है। आरएनए में पेंटोज राइबोज शर्करा होती है, ठीक है, जो आपकी शर्करा होगी वो कौन सी होगी, पेंटोज, जो कि आपके डीएनए में पाई जाती है, ठीक है, सेम। तथा इसमें थायमीन नाइट्रोजन आधार नहीं होता है। भाई डीएनए में हमने पढ़ा था क्या होता है आपका थायमीन, ठीक है, यहाँ पर कह रहा है कि जो आपका थायमीन है वो नाइट्रोजन आधार नहीं होता है, ठीक है, यानी कि आरएनए में क्या होगा भाई, आरएनए में जो आपका नाइट्रोजनस बेस होता है, ठीक है, क्या होता है, नाइट्रोजनस बेस, ठीक है।
तो इसमें क्या होगा भाई, थायमीन नहीं होगा। क्या नहीं होगा आपका, थायमीन नहीं होगा। थायमीन की जगह पे क्या आ जाएगा आपका, यूरेसिल आ जाएगा। क्या आ जाएगा, ठीक है, क्या आ जाएगा आपका, यूरेसिल आ जाएगा, ठीक है, थायमीन की जगह पे, ठीक है, किसमें, आपका आरएनए में। तो कह रहा है नाइट्रोजन आधार कौन सा नहीं होता है, थायमीन नहीं होता है, ठीक है, अपितु थायमीन के स्थान पर यूरेसिल पिरिमिडीन उपस्थित होता है। थायमीन की जगह पर क्या होगा आपका, यूरेसिल आ जाता है, अभी क्या आ जाता है आपका, यूरेसिल आ जाता है, ठीक है। और ये कौन सा नाइट्रोजनस बेस होता है आपका, पिरिमिडीन होता है, ठीक है, कौन सा होता है, पिरिमिडीन होता है, ठीक है। देखो नाइट्रोजनस बेस, आप जानते हैं कि नाइट्रोजनस बेस हमारे दो तरह के होते हैं, कौन कौन से होते हैं, एक तो आपका प्यूरिन होता है और दूसरा होता है आपका पिरिमिडीन, ठीक है, पिरिमिडीन। तो ये आपके दो होते हैं, ठीक है, नाइट्रोजनस क्षारक या नाइट्रोजनी बेस। अब प्यूरिन की अगर हम बात करें तो इसमें भी आपका क्या होता है, एडेनिन होता है, दूसरा क्या होता है आपका ग्वानिन होता है, ठीक है, जो कि आपका डीएनए और आरएनए के लिए सेम रहता है, ठीक है। और अगर हम पिरिमिडीन की बात करें, ठीक है, किसकी, पिरिमिडीन की बात करें तो इसमें क्या होगा आपका, इसमें आपका एक तो साइटोसिन होता है, ठीक है, दूसरा क्या होता है आपका थायमिन, ठीक है, क्या होता है आपका थायमिन। अब ये किसके लिए है, डीएनए के लिए। लेकिन अगर हम बात करें आरएनए की, ठीक है, तो आरएनए में क्या होता है आपका, थायमिन की जगह पे क्या आ जाता है भाई, यूरेसिल। तो यहाँ से थायमिन हट जाएगा और क्या आ जाएगा इसकी जगह पे, यूरेसिल आ जाएगा, ठीक है। तो ये किसमें होता है आपका, आरएनए में, ठीक है। तो एडेनिन होगा, ग्वानिन होगा और आपका साइटोसिन होगा और क्या आ जाएगा, यूरेसिल आ जाएगा, ठीक। तो नाइट्रोजनस बेस आपका क्या नहीं होता है इसमें, थायमिन नहीं होता है। थायमिन की जगह पे क्या आ जाता है आपका, यूरेसिल आ जाता है, ठीक है, ध्यान रहेगा। चलिए ये ऑब्जेक्टिव में भी आपसे पूछ लिया जाता है कि निम्नलिखित में से आरएनए में उपस्थित कौन सा आपका नाइट्रोजनस बेस है, ठीक है, या आपसे पूछ लिया जाएगा कि डीएनए में निम्न में से कौन सा आपका नाइट्रोजनस बेस नहीं पाया जाता है। तो डीएनए में आपका यूरेसिल नहीं पाया जाता है, जबकि आरएनए में आपका यूरेसिल पाया जाता है और उसमें थायमिन नहीं पाया जाता आरएनए में, ठीक है। तो दोनों एक दूसरे के क्या है, उल्टे हैं। चलिए स्ट्रक्चर दे रखा है आपका आरएनए का, ठीक है, राइबोज न्यूक्लिक एसिड का स्ट्रक्चर है जो कि आपका सिंगल हेलिक्स होता है। कैसा होता है, और डीएनए में कैसा होता है आपका, डबल हेलिक्स, ठीक है, कैसा होता है, डबल हेलिक्स, ठीक है, जिसमें हमने कुछ इस तरह से पढ़ा था, इस तरह की संरचना हुआ करती थी उसमें कुछ ऐसे, ठीक है। तो इसको कहते हैं डबल हेलिक्स या डबल स्टैंडर्ड ऑफ डीएनए, ठीक है। लेकिन इसमें क्या है, केवल आपकी एक ही संरचना पाई जाती है, ठीक है, यानी कि सिंगल स्टैंडर्ड इसमें पाया जाता है आपका किसमें, आरएनए में, ठीक है, आरएनए। तो ये कुछ इस तरह से आपका आरएनए का इसकी संरचना जो है अधिक स्पष्ट है, सुगम है, ठीक है, कुछ इस तरह से।
ये हो जाएगी आपकी आरएनए की संरचना या स्ट्रक्चर। अब इसमें जो आपका आरएनए होता है इसके बीच बीच में आपके हाइड्रोजन बॉन्ड पाए जाते हैं, ठीक है। क्या पाए जाते हैं? हाइड्रोजन बॉन्ड, ठीक है। और ये जो आपका पूरा एक संरचना दिखाई दे रही है इसे क्या कह दिया है? हेलिक्स कह दिया, ठीक है। क्या है आपका? हेलिक्स है, ठीक है। कैसा है आपका? सिंगल हेलिक्स है, ठीक है। बाकी अगर हम यहाँ पर बात करें तो कह रहा है नॉन बॉन्डेड बेस, ठीक है। यहाँ पर जो आपके नाइट्रोजनस बेस होंगे वो कैसे यहाँ पर नॉन बॉन्डेड, ठीक है, इससे लगे हुए नहीं है। लेकिन हमने डीएनए में पढ़ा था तो डीएनए में आपने देखा था कुछ इस तरह से, हमने देखा था कि आपका ए ट्रिपल बॉन्ड क्या था आपका, S A double bond T, ठीक है। एडेनिन किससे लगा होता था? थायमिन से, ठीक है, एडेनिन थायमिन से। और आपका साइटोसिन किससे लगा होता था? ग्वानिन से, ठीक है, तीन हाइड्रोजन बॉन्ड द्वारा, ठीक। एडेनिन आपका डबल हाइड्रोजन बॉन्ड द्वारा थायमिन से लगा रहता था और ग्वानिन आपका ट्रिपल बॉन्ड द्वारा साइटोस, साइटोसिन से लगा रहता था, ठीक है, इस तरह से। तो ये है क्या है, इसमें कैसे होते थे वो बॉन्डेड रहते थे, ठीक है, आपके नाइट्रोजनस बेस। लेकिन यहाँ पर कैसे नॉन बॉन्डेड है, ठीक है, जुड़े हुए नहीं है। जबकि हमारे डीएनए में कुछ इस तरह से हमने देखा था लॉन्ग आंसर में, तो उसमें कुछ इस तरह से आपके जुड़े हुए थे, ठीक है, वही, ठीक, ये तो ये वाली बात है, ठीक है। तो इस तरह से आपने क्या करना है, आरएनए का स्ट्रक्चर बना देना है अच्छे से, ठीक है। और क्या करना है आपका हाइड्रोजन बॉन्ड, केवल सिंगल हाइड्रोजन बॉन्ड जो है आपके शो होते हैं, ठीक है। आरएनए के कुछ इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंस हैं, ठीक है, कुछ महत्व हैं इनके, उनको हमें जानना है क्या है आरएनए के महत्व या इसके इम्पोर्टेंस, ठीक है। तो आरएनए के कुछ इम्पोर्टेंस हैं, कुछ महत्व हैं, इनको आपको अच्छे से पढ़ना है, ठीक है। तीन चार हैं, वो बहुत अच्छे से आपको लिखना है। फर्स्ट कह रहा है केंद्रिका में संश्लेषित होकर एमआरएनए कोशिका द्रव्य में आ जाता है, ठीक है। तो केंद्रिका की अगर हम बात करें तो मान लो ये हमारी क्या है, कोई एक कोशिका है, क्या है ये आपकी कोई एक सेल है। अब सेल में क्या है आपका कोई एक केंद्र है, ठीक है। ये क्या है आपका, ये आपका है केंद्र, ठीक है, न्यूक्लियस जिसे कहते हैं। अब केंद्र के अंदर भी एक छोटी संरचना होती है, उसे हम कहते हैं केंद्रिका, ठीक है। केंद्र के अंदर भी एक छोटी संरचना होती है, उसे हम कहते हैं केंद्रिका या न्यूक्लियोलस, ठीक है। क्या कहते हैं, केंद्रिका या न्यूक्लियोलस, ठीक है। तो ये है आपका केंद्रिका, ठीक है, जो भीतर है, ठीक है। और ये बाहर जो संरचना है ये क्या है आपका केंद्रक। और ये छोटी सी संरचना है केंद्रक के अंदर, ये क्या है आपकी केंद्रिका, ठीक है। किसी जीवित सेल की बात कर रहे हैं हम, ठीक है। तो उसमें क्या है, केंद्रिका में संश्लेषित होकर एमआरएनए कोशिका द्रव्य में आ जाता है। तो इसी में जो आपका है एमआरएनए का फॉर्मेशन होता है, किसका, मैसेंजर आरएनए का फॉर्मेशन इसमें होगा केंद्रिका में। अब ये यहाँ से कहाँ आ जाएगा भाई, कोशिका द्रव्य में आ जाएगा, ठीक है, कुछ इस तरह से एमआरएनए, ठीक। तो ये कहाँ आ गया अभी आपका साइटोप्लाज्म में जो है आपका आ जाएगा, ठीक है।
चलिए, कह रहा तथा राइबोसोम से संलग्न होकर प्रोटीन संश्लेषित करता है या प्रोटीन का संश्लेषण करता है। अब ये किसमें आ गया आपका? साइटोप्लाज्म में आ गया, जहां पहले से आपका क्या रहता है? राइबोसोम रहता है। क्या रहता है भाई? राइबोसोम रहता है, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ इस तरह की संरचनाएं आपकी पाई जाती है जो राइबोसोम होती है। क्या होती है? राइबोसोम, ठीक है। अब इन राइबोसोम से आपका क्या मिल जाता है? एम आर एन ए। क्या मिलता है? एम आर एन ए, ठीक है। तो ये मिलके क्या बनाते हैं दोनों? प्रोटीन का फॉर्मेशन करते हैं। किसका? प्रोटीन का फॉर्मेशन करते हैं, ठीक है। किसका फॉर्मेशन करते हैं भाई? प्रोटीन संश्लेषण करता है या प्रोटीन का फॉर्मेशन करता है, ठीक है। एम आर एन ए कोशिका द्रव्य में पहुंच जाएगा और वहां क्या होगा आपका राइबोसोम, तो ये दोनों मिलकर क्या करेंगे? प्रोटीन का फॉर्मेशन या संश्लेषण करेंगे, ठीक है, किसी कोशिका के लिए। सेकंड पॉइंट कह रहा है आर आर एन ए, ठीक है। क्या है आपका? आर आर एन ए राइबोसोम में पाया जाता है। अब जो राइबोसोम था आपका साइटोप्लाज्म में या कोशिका द्रव्य में, ठीक है, उसमें क्या है? राइबोसोम में क्या पाया जाता है आपका? आर आर एन ए, ठीक है। कह रहा है जो आर एन ए के मुख्य भाग का निर्माण करता है। तो जो आपका आर एन ए बना होता है, क्या बना होता है आपका? आर एन ए की अगर हम बात करें तो इसका मुख्य भाग क्या होता है? आर आर एन ए, ठीक है। क्या होता है? स्मॉल are और कैपिटल आर एन ए, ठीक है। स्मॉल are लिखा है राइबोसोम, क्या होता है इसका? राइबोसोम, ठीक है, राइबोसोमल, ठीक है। क्या हो जाएगा? ये जो स्मॉल are और कैपिटल आर एन ए होता है इसको कहते हैं राइबोसोमल आर एन ए, मतलब इस आर एन ए में आपका राइबोसोम पाया जाता है, ठीक है। तो ये जो आपका आर आर एन ए होता है ये क्या होता है? कह रहा आर एन ए के मुख्य भाग का निर्माण करता है। तो ये आर आर एन ए क्या करता है अभी? आर एन ए के मुख्य भाग का फॉर्मेशन करता है या उसके मुख्य भाग का निर्माण करता है, ठीक है। कौन? आर आर एन ए, ठीक है, आर आर एन ए जो कि आपका राइबोसोम में पाया जाता है। थर्ड पॉइंट कह रहा है टी आर एन ए कोशिका द्रव्य के अमीनो अम्ल को राइबोसोम तक पहुंचाता है। अब इसमें तीसरा कौन सा होता है आपका? टी आर एन ए, ठीक है, स्मॉल टी और कैपिटल आर एन ए, ठीक है, जिसे हम क्या कहते हैं? ट्रांसफर, ठीक है, क्या कहते हैं? ट्रांसफर आर एन ए, ठीक है, ट्रांसफर आर एन ए। तो कह रहा है ट्रांसफर आर एन ए कोशिका द्रव्य के अमीनो अम्ल को क्या करता है? राइबोसोम तक पहुंचाता है। अब जो कोशिका द्रव्य था आपका साइटोप्लाज्म था, ठीक है, इसमें क्या था आपका? अमाइनो एसिड, ठीक है, क्या था? ए ए ए ए था, ठीक है। अब अमाइनो एसिड को क्या करेगा? ये राइबोसोम तक पहुंचाएगा। कौन आपका? टी आर एन ए, ठीक है, ट्रांसफर, इसका मतलब ही होता है एक जगह से दूसरी जगह तक किसी अन्य पदार्थ को ले जाना। तो क्या करता है ये R R N A, O sorry T R N A, ये आपका अमीनो अम्ल को राइबोसोम तक ले जाता है, ठीक है। ये क्या करेगा? इसमें जो आपके राइबोसोम होंगे, ठीक है, यहाँ तक ये पहुंचा देगा, ठीक है, किसको?
अमीनो अम्ल को। यह उसके बाद यह प्रोटीन संश्लेषण की पूरी भूमिका निभाता है टीआरएनए। अब ये अमीनो एसिड को कहाँ ले आएगा? राइबोसोम तक, ठीक है। अब राइबोसोम स्पेस क्रिएट करेगा कि प्रोटीन का फॉर्मेशन हो जाए, ठीक है। तो राइबोसोम पर क्या होता है? मोस्टली प्रोटीन का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। ये स्पेस क्रिएट करता है, ठीक है। तो इस तरह से क्या था आपका जो आरएनए था, ठीक है, क्या था आपका आरएनए, ठीक है, या उसका संरचना, आरएनए की संरचना, ठीक है। तो आरएनए की संरचना इस तरह से हो जाएगी, ठीक है। और आपके आरएनए तीन तरह के होते हैं। कितने तरह के होते हैं? तीन तरह के होते हैं, ठीक है। अभी हमने पढ़ा था एमआरएनए, ठीक है, एमआरएनए। दूसरा था आपका स्मॉल are और कैपिटल आरएनए, तीसरा आपका था स्मॉल टी और कैपिटल आर एन ए, ठीक है। तो ये तीन तरह के आपके क्या होते हैं? राइबो न्यूक्लिक एसिड, ठीक है, राइबोज न्यूक्लिक एसिड, ठीक है। मैसेंजर आरएनए, दूसरा होता है राइबोसोमल आरएनए, थर्ड होता है आपका ट्रांसफर आरएनए, ठीक है। तो ये तीनों तीनों के काम अलग अलग होते हैं, ठीक है, जो कि आपके यहाँ पर इनके महत्वपूर्ण दे रखे हैं, ठीक है। पहला आपका एमआरएनए हो जाएगा, दूसरा आरआरएनए एंड थर्ड आपका टीआरएनए, ठीक है। तो इस तरह से ये आपको पढ़ लेना अच्छे से, ठीक है। स्ट्रक्चर भी इसका कोई ज़्यादा कॉम्प्लेक्स नहीं है, आप आसानी से बना लोगे, ठीक है। तो ये तो हो गए आरएनए के कुछ महत्व, और उससे ऊपर क्या था इसका स्ट्रक्चर था, ठीक है। उसके ऊपर क्या था आरएनए क्या होता है, ठीक है, या उस पर टिप्पणी लिखी है, ठीक है। उम्मीद करते हैं समझ में आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, बने रहिए हमारे साथ। तब तक के लिए thanks for watching and share the video. और अगर आप चैनल पे नए हैं या पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ठीक है, और बेल आइकन को ऑल नोटिफिकेशन पर प्रेस कर लें।